बूढ़े होने तक स्वस्थ रहने के चौंतीस नियम। एक, सुबह उठकर हल्का गर्म पानी पिएँ। दो, हमेशा पानी नीचे बैठकर सिप सिप करके पिएँ। तीन, दिन में आठ से बारह गिलास पानी घूंट घूंट करके पिएँ। चार, सुबह खाली पेट कभी भी चाय न पिएँ। पाँच, दवाई को कभी भी ठंडे पानी से न लें। छः, भोजन बत्तीस बार चबाकर खाएँ। सात, खाना खाने के बाद पाँच से दस मिनट वज्रासन करना चाहिए। आठ, रात में खाना खाने के बाद और सुबह नाश्ते से पहले 500 कदम ज़रूर चलें। नौ, एक तुलसी की पत्ती का सेवन रोज़ाना करें, इससे आप गंभीर से गंभीर बीमारियों से हमेशा बचे रहेंगे और आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति भी बढ़ेगी। दस, रोज़ाना एक गिलास नींबू पानी पीने से कभी मोटापा नहीं आएगा। अधिक फायदे के लिए उसमें शहद का प्रयोग करें। ग्यारह, एक गिलास दूध रोज़ाना पीने से हड्डियों की बीमारी से छुटकारा मिलता है और हड्डियाँ भी मज़बूत बनी रहती है। बारह, भैंस के दूध का घी सेवन करने से बचना चाहिए, उसकी जगह पर गाय के दूध का घी का सेवन करें। तेरह, खाना खाने के दौरान पानी कभी न पिएं, तीस मिनट पहले या बाद में ही पिएं। चौदह, खाने में सफ़ेद नमक का सेवन बंद कर दें, सेंधा नमक का प्रयोग करें। पंद्रह, खाना खाने के बाद सौंफ और गुड़ ज़रूर खाएँ। सोलह, सुबह का दोपहर के समय दही न सेवन करें। सत्रह, रात के समय खट्टे फलों का सेवन नहीं करना चाहिए। अठारह, जिन लोगों को कब्ज की समस्या रहती है उन्हें शाम के समय पपीता जरूर खाना चाहिए। उन्नीस, खाना खाते वक्त टीवी या मोबाइल न देखें। बीस, रात को सोते समय अपने पास मोबाइल न रखें। इक्कीस, रात के समय दही, चावल, राजमा का सेवन न करें। बाईस, फ्रिज में रखा हुआ ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। तेईस, रात के समय दांत साफ करके और एक गिलास पानी पीकर सोएं। चौबीस, शाम पाँच बजे के बाद भारी भोजन का सेवन न करें। पच्चीस, रात में नौ से दस सो जाना चाहिए। छब्बीस, हमेशा अपने बाएं कान से फोन कॉल का जवाब दें। सत्ताईस, मूली के रस का सेवन करने से पित्त की पथरी बनना बंद हो जाती है। अट्ठाईस, सिर पर तेल की हल्के हल्के हाथों से मालिश करें, इससे बलगम दूर होता है। उनतीस, रोजाना एक सेब खाएं, इससे चेहरे पर निखार आता है। तीस, अगर आप सेब के साथ शहद लेते हैं तो आपकी त्वचा टाइट और जवान रहेगी। इकतीस, हिलते हुए दांतों पर अदरक का पेस्ट लगाने से दांत मजबूत होते हैं। बत्तीस, जो लोग रात को पेशाब करके नहीं सोते उनके गुर्दे की बीमारी ज़्यादा होती है। तैतीस, तीन सफ़ेद विष, सफ़ेद नमक, सफ़ेद चीनी और सफ़ेद मैदा का प्रयोग कम से कम करें। चौंतीस, सुबह उठकर मुंह में पानी भरकर आंखों में ठंडे पानी के छींटे जरूर मारें। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।